आज बनाने वाले हैं एकदम चटपटी और बहुत ही मज़ेदार सी आलू बैंगन की रेसिपी। यकीन माने इतनी ज़बरदस्त है कि जो बैंगन नहीं भी पसंद करते ना, जब आप इस तरह से बनाकर देंगे तो वो एक चपाती की जगह दो चपातियाँ खा जाएंगे। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस, I hope आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी बैंगन की रेसिपी लेकर आई हूँ। जब आप इस तरह से बनाने वाले हैं ना तो सभी बहुत शौक से खाने वाले हैं। और इस आलू बैंगन के साथ जो है वह एक स्पेशल सा पराठा भी मैं बनाती हूँ, जो कि आज की रेसिपी में मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो को पूरा देखें, कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए। तो चलिए आइए इस मज़ेदार सी aloo baingan ki sabji को बनाना स्टार्ट करते हैं। लाल subscribe बटन को क्लिक कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी मज़ेदार रेसिपी का NOTIFICATION आप भी पा सकें। शेयर एंड थम्स अप दीजिए। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इस मज़ेदार से aloo baingan ki sabji को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमने बैंगन लिए हैं, जो कि हमारे पास आधा किलो यानी कि हाफ़ के जी हैं। इसके साथ आलू लिए हैं, ये भी आधा किलो हैं और इन्हें जो है वो हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब जो है सबसे पहले हम आलूओं का जो है वो छिलका रिमूव करेंगे कुछ इस तरह से। अच्छा, यहाँ पे मैं बता दूं कि ये आलू जो है ना ये नए वाले हैं। आप कुछ इस तरह से इनका छिलका उतारिए, इससे आलू बिल्कुल ज़ाया भी नहीं होंगे और एकदम परफेक्ट तरीके से इनका छिलका रिमूव हो जाएगा। तो छिलका रिमूव करने के बाद कुछ इस तरह से आलू को हम सेंटर से कट करेंगे और कुछ इस तरह से इसे क्यूब्स में कट करेंगे। इस तरह से इतने बड़े स्लाइसेस नहीं रखेंगे, बस छोटे से इसको क्यूब्स में कट करेंगे। इस तरह से कट करने के बाद बाउल में पानी ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे ताकि इनका कलर जो है वो चेंज ना हो। तो इसके साथ हमने बैंगन को कुछ इस तरह से ले लिया है और बैंगन के ऊपर ये जो डंडी होती है इसे कभी ना रिमूव कीजिए, क्योंकि इससे जो है ना बैंगन का टेस्ट मज़ीद आता है। तो इस तरह से बैंगन को हम कट करेंगे, आप चाहें तो इसे स्लाइस में भी कट कर सकते हैं। तो इसके साथ हमने ऑयल ले लिया है जो कि वन कप है और इसमें जो है वो हम बैंगन ऐड करेंगे और अब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेप ये है कि बैंगन को आपने अच्छे से फ्राई करना है। फ्राई करने से क्या होता है कि बैंगन एकदम टेस्टी से हो जाते हैं और मज़ेदार से टेस्ट आता है। तो ज़रूर सबसे पहले जो है वो बैंगन को फ्राई कीजिए। तो जब बैंगन पर इस तरह से ब्राउन सा कलर आने लग जाएगा तो बैंगन को हम निकाल लेंगे कुछ इस तरह से और ऑयल को जो है वो हम कढ़ाई में रहने देंगे। इसके साथ हाफ टेबल स्पून इसमें ज़ीरा ऐड करके हल्का सा कड़कड़ा लेंगे और इसके साथ दो से तीन हरी मिर्चें शामिल करेंगे, जिसे हमने गोल से स्लाइसेस में कट किया हुआ है। तो हल्का सा हरी मिर्चों को फ्राई करेंगे और इसके साथ हम इसमें आलू शामिल कर देंगे। इसके साथ हम इसमें नमक शामिल करेंगे जो कि हाफ टेबल स्पून है। इससे आलू जो है वो एक तरह से नमकीन से हो जाएंगे। तो आलूओं को जो है वो हम हल्का सा फ्राई करेंगे लगभग एक मिनट तक। इसके साथ हमने ले लिए हैं टमाटर जो कि हमारे पास दो अदद थे और इन्हें जो है वो हमने बस रफली सा कट किया हुआ है। अब अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसके साथ कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे, जैसे कि हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टेबल स्पून चिली फ्लेक्स। तो ये स्पाइसेस ऐड करने के बाद हम एक दफ़ा से मिक्स करेंगे और अब इसमें शामिल करेंगे हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च। ये जस्ट कलरिंग के लिए होती है, अगर आपके पास नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। हाफ टेबल स्पून इसमें भुना पिसा गरम मसाला ऐड किया है मज़ेदार खुशबू और टेस्ट के लिए।
और अब हम मिक्स करेंगे और अब हम मसाले को भून लेंगे मज़ीद एक से दो मिनट तक, जब तक कि ऑयल जो है वो एक तरह से सेपरेट नहीं हो जाता। तो अब इसमें शामिल कर दिए हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज और इसे जो है वो हमने इस तरह से स्लाइसेस में कट किया हुआ है। इसके साथ हमने बैंगन भी ऐड कर दिए हैं। जब आप इस तरह से प्याज को एंड स्टेज पर ऐड करेंगे ना तो यकीन माने एकदम बेहतरीन किस्म का क्रंच आएगा सब्ज़ी में और मज़ेदार सी लगेगी। तो अब जो है वो हम मिक्स करेंगे। अच्छा, मिक्स करने के बाद ऊपर से हम कवर करेंगे लगभग पंद्रह मिनट तक। और यहाँ पर मैं बता दूँ इसमें कोई हम पानी वगैरह नहीं ऐड करेंगे, जो आलू होंगे और प्याज वगैरह होगा इन्हीं के पानी में ये जो सब्ज़ी है ये बनकर तैयार होगी। तो कवर हमने यहाँ पर लगा दिया, फ्लेम को हल्का कर देंगे। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट होने के बाद कवर को रिमूव करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अब जो है वो हम मिक्स करेंगे इस मज़ेदार सी सब्ज़ी को। एकदम बेहतरीन किस्म की माशाल्लाह से सब्ज़ी बनती है और बच्चे और बड़े सभी बहुत शौक़ से खाने वाले हैं। और जब आप इस तरह से इस मज़ेदार से aloo baingan ki sabji को बनाने वाले हैं ना, तो कोई भी मना नहीं करेगा खाने के लिए। तो वीडियो को आप पूरा देखिए। इसके आगे मैं आपके साथ एक मज़ेदार से पराठे की रेसिपी भी लेकर आई हूँ जो कि इस सब्ज़ी के साथ बहुत मज़ेदार लगता है। आप इसको बॉयल्ड राइस के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, चपाती के साथ, सभी के साथ बहुत मज़ेदार लगती है। लेकिन मेरे घर वाले इसके साथ पराठा खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए आइए नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हमने आटा ले लिया है जो कि नॉर्मल हम चपाती बनाने के लिए लेते हैं। अच्छा, यहाँ पर जो है ना आपको इसके लिए कोई स्पेसिफिक आटा गूंदने की ज़रूरत नहीं, बस नॉर्मल जो आप चपातियाँ बनाने के लिए आटा लेते हैं ना, बस आपने वही ले लेना है। और अब जो है वो हम इसके पेड़े बना लेंगे कुछ इस तरह से। यहाँ पर पेड़े बनाने के बाद जो है इन्हें हम हल्का सा कोट कर लेंगे आटे के साथ इस तरह से। तो यहाँ पर हमने एक जो है वो आटा पेड़ा ले लिया है। सबसे पहले इसे जो है वो हम आटे में अच्छे से डस्ट करेंगे कुछ इस तरह से, और फिर जो है वो हम बेलन की मदद से इसे अच्छी तरह से बेल लेंगे, जिस तरह से आप नॉर्मल चपाती को बेलते हैं। और मेरी रेसिपी इस स्टेज पर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो चैनल को ज़रूर से subscribe कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इसी तरह से टेस्टी, मज़ेदार और easy recipes आपके साथ भी शेयर होती रहें। तो यहाँ पर चपाती को हमने बेल लिया है। अब इसके ऊपर ऐड करेंगे जी हम घी कुछ इस तरह से, और घी को पूरी रोटी के ऊपर अच्छे से फैला लेंगे। फैलाने के बाद जो है वो थोड़ा सा हम इसमें आटा डस्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से, और फिर हम एक साइड उठाएंगे कुछ इस तरह से और इसे सेंटर में लेकर आएंगे। फिर हल्का सा इस तरह से यहाँ पर हम सील करेंगे, फिर दूसरी तरफ से उठाएंगे और इस तरह से हल्का सा सील करेंगे। फिर एक कॉर्नर से उठाएंगे और सेंटर में लेकर आएंगे और फिर दूसरे कॉर्नर से भी हम इसी तरह से सेंटर में लेकर आएंगे। तो इस तरह से ये हमारा जो है ये पराठा का पेड़ा बनकर तैयार हुआ है। तो इसी तरह से हमने दूसरे भी बनाकर तैयार कर लिए हैं। और अब जो है इसे हम बेलेंगे कुछ इस तरह से, थोड़ा सा इसके ऊपर मैदा लगा लेंगे और कुछ इस तरह से जो है वो इसे हम बेलेंगे ताकि जो इसका शेप है ना वो ख़राब ना हो। तो इसे बेल लेने के बाद जो है वो हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर जो है पैन को हमने प्री हीट कर लिया था। आप तवे में बनाना चाहें, जिसमें बनाना चाहें आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर इसे एक साइड से हम सिकने देंगे। जब इस तरह से कलर चेंज हो जाएगा तो हम इसकी साइड चेंज करेंगे।
और ऊपर वाली साइड को हम अभी घी नहीं लगाएंगे। जब कुछ इस तरह से इसके ऊपर कलर आ जाएगा तो इस स्टेज पर हम इसके ऊपर घी लगाने वाले हैं, जो कि वन से हाफ टेबल स्पून है। और माशाल्लाह से एकदम क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी सा जो है ये पराठा बनकर तैयार होता है। आप इस तरह से ज़रूर पराठा बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो अब इस पराठे की हम साइज़ चेंज करेंगे कुछ इस तरह से, और इस तरह से जो है वो हम इसे गोल्डन कलर आने तक फ्राई करने वाले हैं। तो माशाल्लाह से एकदम बेहतरीन किस्म का ये हमारा बहुत ही टेस्टी सा पराठा बनकर बिल्कुल तैयार है। माशाल्लाह से देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी सा है। तो फाइनली अब इसे जो है वो हम प्लेट में निकालेंगे। रेसिपी इस स्टेज पर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। तो इसी तरह से एक और जो है पराठे को हमने बेल लिया है और इसी तरह से जो है वो हम इसे भी जो है फ्राई कर लेंगे। माशाल्लाह से एकदम क्रिस्पी और बहुत ही बेहतरीन किस्म के पराठे बनकर तैयार होते हैं। तो चलिए आइए अब फाइनली हम इन्हें सर्व कर लेते हैं। तो माशाल्लाह से बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी हमारी ये aloo baingan ki sabji को हम कर लेंगे डिश आउट। तो लीजिए माशाल्लाह से एकदम चटपटी और बहुत ही मज़ेदार सी हमारी सब्ज़ी और पराठा बनकर एकदम तैयार हैं। अब जो है मैं इसे पराठे के साथ टेस्ट करती हूँ और आपको बताती हूँ माशाल्लाह से aloo baingan कितने ज़बरदस्त से चटपटे से बने हैं। बच्चे और बड़े माशाल्लाह से सभी बहुत शौक से खाने वाले हैं, क्योंकि ये सब्ज़ी इतनी मज़ेदार है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। इस तरह से आप ज़रूर बनाइए, रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। तो रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से आपके साथ मिलूंगी एक मज़ेदार और न्यू रेसिपी के साथ। अपना और अपने प्यारों का रखें बहुत ज़्यादा ख्याल। Thanks for watching for my video. अल्लाह हाफिज़।